आज का वीडियो Poco F6 के उपर होने वाला है इस फोन का confirm price and launch date मेरे पास आ चुका है ये detail मेरे गुपचरों ने सीधे Poco के company से चुराई है और तो और ये फोन चाइना में launch हो चुका है Redmi Turbo 3 के नाम से वैसे कुछ लोगों को नहीं पता है तो मैं आपको बता दू कि Poco भी Redmi का ही brand है जैसे की IQ Vivo का brand है इस फोन का price जानने से पहले इस फोन के कुछ specification के बारे में जान लेते हैं कि क्या ये इंडिया की गर्मी को जहल पाएगा या इंडिया में आते ही ये भी तो आई ये वीडियो को start करते हैं सबसे पहले बात करें इस फोन की design की इस फोन को Poco वालों ने एकदम simple and glossy look देने की कोशिस करा है इस फोन का back plastic का ही दिया जाएगा कोई लेदर और glass back देखने को नहीं मिलेगा इसके अंदर flat side design दी गई है यानि ये फोन एक boxy type design के साथ आएगा इसके अंदर कोई 3.5 mm का गड़ा नहीं दिया जाएगा इस फोन का weight approximately 183 gram देखने को आपको मिल जाएगा और 183 gram is good weight means ज़्यादा light भी नहीं रहेगा और नहीं ज़्यादा heavy रहने मला है means it's definitely good इस फोन में IR blaster include किया गया है that's good ये तो हो गई design की बाद अब बात करते हैं इस फोन का software experience के बारे में अदर Qualcomm Snapdragon 8S Gen3 का processor दिया है means performance तो यहाँ पे तगड़ी होने वाली है यही same processor IQ अपने upcoming phone G9 Turbo के अंदर देगा means इस गर्नी में free WWE देखने को मिलेगा ओ भी smartphone industry में मैं तो यही कहूंगा कि IPL छोड़ो सब आजाओ fight देखने इस phone का अंदुतू score almost 1.5 million के करीब देखने को मिलेगा इन सारी चीजों के साथ साथ ये India's first phone होने वाला है जिसके अंदर 8S Gen3 का support दिया जाएगा इन छोटी छोटी चीजों से जो phone चलाने का experience है वो काफी upper level का हो जाता है gaming की बात करे तो इस phone के अंदर high setting में BGM I play कर पाओगे without any frame drop यहाँ पर gamers तो जसन मनाने वाले हैं game तो इस phone में एकदम मखन की तरह चलेगा और CPU throttle almost constant देखने को मिलता है logwork 85-90% के बीच में CPU throttle निकाल कर देगा अब बात करते हैं इस phone की display की यहाँ पे हमें flat display support देखने को मिलेगा इसके अंदर 6.67 inch का 1.5 resolution वाला MLA display दिया गया है यह resolution सुनने में काफी ही तगडे लग रहा है content देखने के time एकदम मजा आ जाएगा यह display Redmi वालों ने पहली बार अपने Redmi Note 13 Pro के अंदर introduce किया था इन सारे चीज के साथ साथ brightness section की बात करे तो 2400 nits की peak brightness दी जाएगी रात के time गलती से ठेरीस पर चड़के इसका brightness पुल मत कर देना रात से दीन हो जाएगा यहाँ पर हमें डॉल्वी वीजल का support भी दिया गया है यहाँ पर अगर आप बेजल्स और चीन पे नौजर डालोगे तो बहुत ही पतले दिये गया है एक सबसे तगड़ी बात इसके अंदर कॉर्णिंग गोरिला ग्रास बेक्टरस का support दिया गया है मिन्स अगर रोड पे चलते टाइम गिर गया तो डॉंट वरी आपको ऐसा करना नहीं पड़ेगा डिस्प्ले के अंदर कोई भी सिकायब देखने को नहीं मिलेगी और experience भी बहुत ही next level होने वाला है इसके बैक में dual camera सेट अप दिये गया है 50MP का Sony का LYT600 sensor with OIS support दिया गया है and second 8MP का ultra wide sensor मिलता है front camera के अंदर 20MP का camera setup दिया गया है Sony का sensor दिया गया है तो definitely photos वेगेरा एकदम अच्छे निकल कर आएंगे जब सुनते हैं कि इसके अंदर Sony का camera यूज हुआ है तो एक satisfaction आता है अंदर से की फिर camera तो अच्छा ही मिलेगा इस phone के rear camera से 4K 60fps पे video record कर पाऊगे और front camera से 1080p 60fps तक का ही support दिया गया है यहाँ पे हमें camera quality भी अच्छी देखने को मिल जाएगी यह अपने साथ 2 variant option कैरी करेगा 12GB, 256GB और 16GB, 212GB और इसका RAM टाइप LPDDR5X मिलेगा और UFS 4.0 का storage टाइप दिया जाएगा यह phone out of the box Android 14 कैरी करता है जो की HyperOS पर best मिलता है और तो Poco अपने phones के अंदर 3 साल का Android अपडेट और 4 साल का security patch अपडेट देते हैं तो इस phone के अंदर यही system रहने वाला है बैटरी section की और देखे तो यहाँ पे आपको 5000 MS का big battery का support दिया जाएगा phone के साथ में 90W का fast charging support देखने को मिलेगा इस 90W के charger से almost 45 minutes में आपका phone full charge हो जाएगा तो यहाँ पे आपको कोई wireless charging का support देखने को नहीं मिलेगा बट ठीक ठाक चलेगा अगर connectivity की बात करे तो इसके अंदर total 12 5G bands दिये हैं यहाँ पे dual 5G connectivity support मिल जाएगा इसके साथ साथ Wi-Fi 6E का support है Bluetooth 5.4 का support भी provide किया जाएगा और तो और इसके अंदर NFC का भी support मिल जाएगा कुछ और भी specification जो की इस phone के साथ देखने को मिलेगा जैसे in display, fingerprint, and stereo speaker with Dolby Atmos support and IP64 rating conclusion की बात करे तो यह phone May के last तक या June के starting में launch हो जाएगा और इस phone का pricing लगभग 28,000 रहने वाला है इस price range में यह phone मैं बोलूँगा definitely अच्छा रहेगा अगर offer वेगेरा लगा कर यह phone आपको 25,000 तक मिले तो बीना सोचे इस phone की और जाना क्योंकि इस price range में यह 20 phone होने वाला है अगला वीडियो कौन से phone के topic की पे चाहिए comment में लिखे मिलते हैं ऐसे ही नए और प्रेस वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर